नमस्कार दोस्तो शॉटगन की नहीं वीडियो में आपका स्वागत है और आज आपको हम विदेशी साइड बाई साइड शॉटगन दिखाएंगे यह दोस्तो मेड इन स्पेन साइड बाई साइड बारा बोर शॉटगन बहुत ही बेतरीन वुड़न स्टॉक है यह आप इसका हैंड गार्ड देख रहे हैं यह आप देख रहे हैं कि case hardening होई पड़ी है hand grip पर check ring wooden stock बहुत ही बेतरी है barrel पर rib है और बहुत ही सुनदर यह designing है और face hardening है यहां पर भी hammerless है gun यह और stock बहुत ही सुनदर है यहां लिखा है made in Spain और यहां लिखा है made with imported components यह bottom view है gun का इस परकार से है यह hand guard बहुत ही सुंदर है check ring है ताकि grip अच्छी बने और gun फिसले ना असानी से यह उने barrel को खोला है और यहां लिखा है 900 kp पर centimeter square यह pressure के बारे हैं बताया है और यह इसके firing pin उसका area देख रहे हैं आप और इसकी यह बट प्लेट है यह अलग नहीं है यह wooden में ही बनाई हुई है यह stock इकठा ही है अलग बट प्लेट नहीं है यह अब ज़रा वजन देखते हैं इसका यह 3 kg से थोड़ी सी अधिक है लग बग सवा 3 kg 3 kg 234 ग्राम और अब ज़रा gun की overall length और barrel length देखते हैं barrel length लग बग 27 इंच है और overall length है इसकी 44.5 इंच चोक देखते हैं कितनी है दोनों barrels चोक है left side की थोड़ी अधिक चोक है और right side की थोड़ी कम चोक है अब वर्नियर से नापते हैं इसको तो पहले मैं इसकी right side की barrel नाप रहा हूँ यह 18.16 यह कहेंगे 0.715 इंचिस और अब right side की जो है 17.18 mm दोबारन आपने वरा रही है 17.21 हलका सहरर आ रहा है और अगर इसको इंचिस में convert करें हैं तो 0.677 barrel condition बहुत ही बेतरी है जैसे कि आप देख रहे हैं इसकी barrel पे खैरुदीन एंड संस भी लिखा है जिन्होंने कि शायद इस gun को import करवाया होगा non ejector है gun ये rib है barrel के उपर safety इसमें auto है खुद safety लग जाती है अब जैसे कि ये मैंने इसको fire के लिए ready किया safety हटाई लेकिन जैसे मैंने इसको खोला इसकी safety खुद ही लग गई यहाँ पढ़ सकते हैं खैरुदीन संस एंड कमपनी जो importer रहे होंगे इस gun के तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो made in Spain side by side 12 बोर शॉटगन पर वीडियो अच्छी लगी ये लाइक करें चल को सब्सक्राइब करें आपके लिए हम वीडियो बनाते रहेंगे धन्यवाद